नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल कॉंडेस सॉफ्टेसेश में आज हम आपको ले चलते हैं कि ग्रांट्स वफील बनाने के लिए हमें किस चीजों का दियान रगना होता है तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि हमें किस चीज पर ग्रांट्स अपील बनानी है तो देखिए असेसिंग ओफिसर को अधी बुक्स वफ एकाउंट में कोई ऐसा एंट्री या लोन मिलता है जिसका की एक्स्प्लीनेशन उस समय वह सैटिस्पाट नहीं हो पाता तो उस किसमें अगर वह उस एडिशन करके हमारा सेस्मेंट कर देता है तो हम उसके ग्रांट्स वफिल बनाने के लिए अपील फाइल करने के लिए किस तरीकी से तयारी करनी होगी चलो दोफसों चलते हैं तो सबसे पहले ग्रांट्स वफिल में हम देखेंगे कि सेक्शन 68 में जो एडिशन किया गया है उनस्विक्लूट लोन का तो देखें पहले एक उसने जो डॉक्मेंट्स मांगे थे तो कि हमने वो डॉक्मेंट्स सम्मिट कर दिये अगर नहीं सम्मिट किये या कर दिये कर दिये हैं और उसने उसके बाद भी जज्जमिंट कर दिया हमारे एडिश्ट में तो हमें उस चीज को उसमें डालना होगा सेकंड लिए सर्च का क केस है और कोई ऐसी चीज मिलती है जिसका कोई एविडेंस नहीं होता लेकिन फिर भी वह उसका एडिशन कर देता है तो उसकेस में भी हमें उसके असेशी के लिए उस ग्राउंड को भी लेना है तीसरा अब जैसे माल लीजिए आपने सम्मन इसू किए अनसेक्रिट लेंडर को लेकिन उस अनसेक्रिट लेंडर ने कोई भी जवाब नहीं दिया या वो सम्मिट नहीं हुआ तो इस वाले ग्राउंड को भी हम ले सकते हैं कि बिना सम्मन के इसू होने के बाद अगर अनसेक्रिट ल नहीं दी गई है तो इस वाले ग्राउंट को भी लिए सकते हैं इसके लावर लास्ट में अपने पास एक ब्रहमस रखना पड़ता है जिसमें बताना पड़ता है कि हमें एक रिप्लाइ सब्मिट करने के लिए जब यह इरिंग की डेटा उससे पहले जो हमें समिशन करने लिंक से के माद्दे हम से आप सेंप्ल ग्राउंड्स और इस अपील को फाइल करने के लिए कि इनके चीजों की आपको आप सत्ता होगी और एक हमने उसमें सारे लिफ्ट बनांगे दियुए है तो आप उससे डेस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके लिंक को डाउनलोड करने के सारी चीज़ को समझ लें और अपनी अपील को फाइल करने से पहले इन चीज़ों को दिहान में रखके क्योंकि ग्राउंड्स ही एक ऐसी चीज़ जिसके आदर पर अपील डिसाइड होती है तो दोस्तों जब आप उसको खूलेंगे और डाउनलोड करके उसको देखेंगे तो आपको बहुत मदद मिलेगी और मदद मिलने के साथ ही आपकी यह पूरी अपील बहुती कम समय में कम मेरत में तैयार हो जाएगी हमारा उड़ेस भी यह है कि आपको हर किसी तरीके से आपको अपने प्रोफिसनल वर्क में मदद मिले तो इसी के साथ दोस्तों धन्यवा जूसा है